नमस्कार, आप देख रहे हैं Real Express. देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं शालिनी आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे, लेकिन मुख्य समाचार की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दिल जीत लेगी रतन टाटा की सादगी, खुद के होटल में किया था नाश्ता, पहचान तक नहीं बताई, जब किया भुगतान तो सब हैरान। कोविड घोटाले की जांच करेगी एसआईटी, कर्नाटक सरकार की कैबिनेट बैठक में लिया गया फैसला। एक राष्ट्र एक चुनाव के खिलाफ केरल विधानसभा ने पारित किया प्रस्ताव, बताया असंवैधानिक। दिल्ली के बाहर पहली बार गंगटोक में होगा सैन्य कमांडरों का सम्मेलन, राजनाथ सिंह अधिकारी को करेंगे संबोधित। एनआईए ने चेन्नई में हिज्ब उत तहरीर के सरगना के घर की छापेमारी, कागजात और अवैध सामान बरामद किया। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं बड़ी खबरों की ओर। देश के प्रतिष्ठित उद्योगपति रतन टाटा का जीवन बेहद सादगी भरा रहा। वे अपने होटल में अपनी पहचान बताए बिना रुकते थे, जहां तक कि पूरा बिल का भुगतान भी करते थे। दिग्गज उद्योगपति रतन टाटा ने जुड़ा बेहद दिलचस्प किस्सा साझा किया है आईबीएस सॉफ्टवेयर के कार्यकारी अध्यक्ष बीके मैथ्यूज ने। कर्नाटक सरकार में कोविड घोटाले से जुड़ी रिपोर्ट पर कार्रवाई के लिए विशेष जांच दल और सात सदस्यीय कैबिनेट उप समिति गठित करने का गुरुवार को फैसला किया गया। मुख्यमंत्री सिद्धरमैया की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में यह फैसला किया गया। केरल विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित पर केंद्र सरकार से एक राष्ट्रीय एक चुनाव के प्रस्ताव को मंजूरी देने के अपने फैसले को वापस लेने का आग्रह किया है। पारित प्रस्ताव में इसे असंवैधानिक बताया गया है। एक राष्ट्रीय एक चुनाव के प्रस्ताव की अनुसंधान रामनाथ कोविंद पैनल द्वारा की गई है। सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने गुरुवार को गंगटोक में सैन्य कमांडरों के सम्मेलन यानी एसीसी की अध्यक्षता की। पहली बार यह आयोजन दिल्ली से बाहर रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण स्थान पर हो रहा है। यह सम्मेलन हाइब्रिड प्रारूप में हो रहा है। तमिलनाडु में एनआईए ने हिज्ब उत तहरीर के सरगना फैज उल रहमान के चेन्नई स्थित आवास पर गुरुवार को छापेमारी की। अधिकारियों ने बताया कि मंगलवार को चेन्नई से फैज उल रहमान को गिरफ्तार किया था। रहमान के घर से एनआईए को कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, कागजात और अवैध सामान मिला है। कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए Real Express.